नमस्कार, एक और tippani के साथ मैं अतुल चौरसिया। समय से बहुत पहले ही बहुत ज्यादा गर्मी पड़ गई थी। समूचा आर्यावर्त दिन और रात भट्ठी की मानिंद तप रहा था। तेज गर्म हवाओं से लू लगने का खतरा पैदा हो गया था। किसी ने धृतराष्ट्र के कान में भुनक दिया था कि मामला ग्लोबल वार्मिंग का है, इसलिए वे इन दिनों बहुत एहतियात से दरबार आते जाते थे। दरबार में लगातार शरबत और छाछ पीते रहते थे ताकि डिहाइड्रेशन के शिकार न हो जाएं। कनपटियों से रिसकर गाल तक ढलक आई पसीने की एक धारा को हाथ से पोंछते हुए धृतराष्ट्र ने पंखा झलने वाले कारिंदे की ओर भ्रिकुटियां तानी। वो डर के मारे जल्दी जल्दी पंखा हिलाने लगा। इस बीच धृतराष्ट्र का ध्यान संजय की ओर गया। संजय उनकी बेचैनी को भांपते हुए बोले, महाराज फिलहाल तो कुछ उलटबासियां सुनाता हूं। धृतराष्ट्र ने इजाजत दी। संजय ने बोलना शुरू किया। रामदेव ने इस बार अस्थमा का इलाज हुक्के में निकाला है। लाला जी का दावा है कि हुक्का आयुर्वेदिक है।
फिर ये मुलेठी और गाय का घी, मुलेठी और गाय का घी, इन दोनों को मिला देते हैं और उसका ये हुक्का पिलाते हैं। इससे कफ, कोल्ड, नजला, सर्दी, जुकाम, आंख, नाक, कान, गला सब एकदम क्लियर हो जाते हैं।
अब स्वामी जी आप आम हुक्का अगर कहते तो सब ये सोचते कि अरे हुक्का तो अस्थमा वालों के लिए और खतरनाक है, लेकिन ये बड़ा ही आयुर्वेदिक हुक्का है, इसे पीने से आराम मिलता है।
ये।
धृतराष्ट्र को आश्चर्य मिश्रित मजा आया। संजय ने कहा, लोहा लोहे को काटता है, जहर जहर को काटता है, इसी तरह अब धूम्रपान अस्थमा को काटेगा। अगली उलटबासी और भी दिलचस्प है महाराज। सुदर्शन न्यूज के एक नौकंज लोचन रामदास चौहानके ने ट्वीट किया कि राजस्थान में मुल्ले बेखौफ हो जा रहे हैं।
राजस्थान को शर्मिंदा किया जा रहा है, खौफ हुए जा रहे हैं, पुलिस मार खा रही है, अब योगी राज की जरूरत है। At the rate P Chauhan के, at the rate Sudarshan news TV.
Dhritarashtra को कुछ समझ नहीं आया। तब संजय ने बताया, ये उस सुरेश चौहानके का भाई है जो फर्जी, सांप्रदायिक, जहरीली, उकसाऊ, भड़काऊ, दंगाई खबरों का व्यापार करता है। लेकिन उलटबासी ये कि सुदर्शन न्यूज के ही एक दूसरे नौकंज लोचन ने इस ट्वीट का फैक्ट चेक कर डाला।
2016 का मामला है, विधिक कार्रवाई भी हो चुकी है।
संजय जारी रहे, इस स्तर का लोकतंत्र आपको सुदर्शन न्यूज में ही मिलेगा महाराज। धृतराष्ट्र खिलखिला उठे। तब संजय ने अगली उलटबासी पेश की।
संविधान को बदलो, हमको हिंदू राष्ट्र बनाना है।
संविधान को बदलो,
हिंदू राष्ट्र बनाना ओ जय हो हिंदुस्तान।
धृतराष्ट्र बोले, ये कौन मतिमंद है? संजय ने कहा, बाजार में नया आया है। लोगों ने इसे सत्यनारायण की कथा बांचने की ज़िम्मेदारी दी थी, यह संविधान की कथा बांचने लगा है। यह कहकर संजय ने आखिरी उलटबांसी पेश की।
50 rupee hike in LPG and they call themselves Aam Aadmi ki Sarkar. What a shame.
Dhritarashtra बोल पड़े, इनकी तारीफ? संजय ने कहा, यह डंकापति के दरबार की नवरत्न है, सिलेंडरेला देवी। पचास रुपए बढ़ाकर एलपीजी का दाम जब साढ़े चार सौ रुपए हुआ था, तब इन्हें काफी शर्म आई थी। अब डंकापति के राज में जब एलपीजी की कीमत पचास रुपए बढ़ाकर एक हजार की गई है, तब इन्होंने कहा कि भला शर्म भी कोई करने की चीज है, करना ही है तो कुछ जरूरी काम करो। इन दिनों सिलिंड्रेला देवी डंकापति के पैंसठ घंटों की तूफानी यात्रा का काउंटडाउन गिनने का महत्वपूर्ण काम कर रही हैं, जैसे समंदर की लहरें गिनी जाती हैं। जानकार बताते हैं कि इन पैंसठ घंटों में पौने ग्यारह घंटे डंकापति के कपड़े बदलने के भी शामिल हैं। इन उलटबासियों में धृतराष्ट्र को काफी मजा आया, लेकिन अब वो थोड़ा सीरियस होना चाह रहे थे। क्योंकि संजय ने डंकापति के नवरत्नों का जिक्र किया था, इसलिए उन्होंने डंकापति के जरिए ही सीरियस होने का फैसला किया। क्या हाल है डंकापति के? यह सवाल संजय और तमाम दरबारी बीते कुछ सालों में बारंबार सुन चुके थे। लिहाजा संजय ने सधे स्वर में कहा, डंकापति कमरतोड़ मेहनत में लगे हुए हैं। कमरतोड़ से सिर्फ दो ही लोगों का पाला पड़ रहा है इन दिनों, एक डंकापति जो कमरतोड़ मेहनत कर रहे हैं और दूसरा देश की जनता जो कमरतोड़ महँगाई का सामना कर रही है। इन दोनों के बीच में डंकापति के तमाम नवरत्न और दरबारी हैं जो बहुत ही खूबसूरत तालमेल से उनकी कमरतोड़ मेहनत का ढोल पीट रहे हैं। यह सुनकर धृतराष्ट्र का दिल डंकापति पर आ गया। वो डंकापति की तारीफ करना चाहते थे, लेकिन खुद को जज्ब किए रहे। तब संजय ने आगे की कथा सुनाई। महाराज, बड़े दिनों बाद डंकापति फिर से खुश नजर आए। धृतराष्ट्र ने पूछा, वो कैसे? संजय ने कहा, विदेश जाकर। विदेशी दौरों पर डंकापति के चेहरे की खुशी देखते ही बनती है।
Oh my God.
Sanjay ने बोलना जारी रखा, अपने देश में डंकापति आमतौर पर बेहद मितव्ययता से एक प्रचारक का सात्विक जीवन यापन करते हैं। रूखा सूखा खाकर ठंडा पानी पीने में यकीन रखते हैं, लेकिन विदेशों में उनका जलवा रहता है।
आलम यह कि जिन गोरे फिरंगियों ने एक समय में दुनिया पर राज किया, उनके प्रधानमंत्री तो पूरा का पूरा दिन एक ही कपड़े में निकाल देते हैं, लेकिन हमारे डंकापति के फैशन के धूम पूरे यूरोप में मची है। धृतराष्ट्र डंकापति के इस धुआंधार प्रदर्शन से इंप्रेस हो गए। उनका हाथ गले में पड़ी मोतियों की माला की तरफ बढ़ा। वो उसे संजय को बतौर बख्शीश देना चाहते थे, लेकिन महंगाई और कड़की का ख्याल आते ही हाथ गले से हटाकर गालों पर फिरा दिया। संजय धृतराष्ट्र की इस दुविधा को भांप गए, लिहाजा उन्होंने एक कड़वी खबर सुनाने का फैसला किया। संजय ने कहा, खुशी खुशी फिरंगियों के देश से लौटे थे डंकापति, लेकिन छोटे नवाब ने उन्हें बड़ी चुनौती पेश कर दी। धृतराष्ट्र चकित हुए। संजय ने बोलना जारी रखा, डंकापति के एक रंगरूट पर छोटे नवाब के लोगों ने हाथ डाल दिया। बड़ी हील हुज्जत हुई डंकापति की। जैसे तैसे शाह आलम को लगाकर कुरुक्षेत्र में मामला निपटवाया, तब जाकर डंकापति को राहत मिली।
हम दरअसल बात कर रहे हैं तेजिंदर पाल सिंह Bagga की, जो कि BJP के एक नेता हैं दिल्ली के स्तर के। आज उनकी गिरफ्तारी को लेकर दिन भर ड्रामा हुआ।
जी हाँ, देर रात तेजिंदर सिंह Bagga घर लौटे तो वहां BJP कार्यकर्ताओं ने जमकर जश्न मनाया।
यह सुनकर धृतराष्ट्र बोले, ये डंकापति और छोटे नवाब में अनबन क्यों हो गई है? संजय ने कहा, छोटा मुंह बड़ी बात महाराज, दोनों पुलिस चोर नहीं बल्कि पुलिस पुलिस खेल रहे हैं, बाकी तो वही जाने। यह सुनकर धृतराष्ट्र ने ठंडी सांस भरी और सिंहासन छोड़ दिया। सभा विसर्जित हो गई, वो अंतःपुर को लौट गए। धृतराष्ट्र संजय संवाद में इस हफ्ते बस इतना ही। बीते हफ्ते अगर आपने खबरिया चैनलों का मुआयना किया हो तो पाया होगा कि पूरा हफ्ता छुटभैय्ये नेताओं को राष्ट्रीय स्तर पर स्थापित करने का अहम काम किया चैनलों ने। देश में फिलहाल हजार रुपए का LPG cylinder, सवा सौ रुपए का पेट्रोल, साढ़े तीन सौ रुपए का नींबू और दंगाबाजी कर रही बेरोजगार युवाओं की भीड़, बेतहाशा गर्मी और पर्यावरण से पेश चुनौतियां कोई मुद्दा नहीं रह गए हैं। अहम मुद्दा सिर्फ ये रह गया है कि कौन सा राज्य किस तरह से पुलिस को अपना निजी मिलीशिया बना सकता है। शुरुआत से शुरू करते हैं, समझने में सुभीता रहेगा। एक मुकाबला भाजपा बनाम आप के बीच हुआ, दूसरा भाजपा बनाम Congress के बीच। दोनों मुकाबलों में पुलिस नाम का एक इंस्टीट्यूशन यानी संस्थान खूबसूरत फुटबॉल की तरह एक पैर से दूसरे पैर की ठोकर खाता रहा। लेकिन पुलिस की इस हालत पर हमको और आपको तरस खाने की जरूरत नहीं है। जिस दिन हमारी और आपकी बारी आएगी, यही पुलिस बिना मुरौवत अपना काम कर जाएगी।
तो सबसे पहले हम सबसे हाई वोल्टेज वाले मैच की बात कर लेते हैं।
तेजिंदर बग्गा को आम आदमी पार्टी वाली पंजाब पुलिस हरियाणा जहां BJP की सरकार है वहां से होती हुई आती है दिल्ली, जहां पर केंद्र की, आ, की पुलिस है, BJP की पुलिस एक तरह से समझ लीजिए, और यहां से वो लेकर जाते हैं तेजिंदर बग्गा को।
और इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है, बग्गा की गिरफ्तारी पर बड़ी खबर इस वक्त की सामने आ रही है, जहां पर कुरुक्षेत्र में पंजाब पुलिस को रोका गया है। हरियाणा पुलिस ने पंजाब पुलिस को यहां पर रोका है। दरअसल मोहाली ले जाया जा रहा था गिरफ्तारी के बाद बग्गा को।
ये बड़ी खबर है, आज रात दिल्ली रवाना हो सकती है पंजाब पुलिस की टीम। बग्गा को गिरफ्तार करने के लिए दिल्ली आएगी पंजाब पुलिस की ये टीम।
तेजिंदर पाल बग्गा ये वही वीर हैं जिन्होंने अपने पिता की उम्र वाले वकील प्रशांत भूषण को पीटा था। अब इनके पिता कह रहे हैं कि पुलिस ने उन्हें पीट दिया है। बहरहाल पंजाब पुलिस ने बग्गा को उठा तो लिया, लेकिन मंजिल पर नहीं पहुंच पाई। दो दो मुल्कों की पुलिस पंजाब पुलिस के पीछे पड़ गई, दिल्ली और हरियाणा। कुरुक्षेत्र में नई महाभारत छिड़ गई।
हाई वोल्टेज ड्रामे के बीच, सियासी तापमान के बीच, क्योंकि कुरुक्षेत्र में जमावड़ा था, पंजाब पुलिस भी थी, बग्गा भी थे, हरियाणा पुलिस की मौजूदगी, और अब दिल्ली पुलिस पहुंच चुकी है और दिल्ली पुलिस वापस तेजिंदर पाल सिंह बग्गा को लेकर दिल्ली की तरफ रवाना हो चुकी है।
इसके बाद दिल्ली पुलिस हरियाणा पुलिस के सहयोग से, आप इसे भाजपा पुलिस भी कह सकते हैं, बग्गा को बाइज्जत छुड़ाकर आधी रात को दिल्ली ले आई। और पंजाब पुलिस, आप इसे आप पुलिस भी कह सकते हैं, हाथ आए शिकार को जाते हुए देखती रही। फिर तो कोर्ट कचहरी सब सक्रिय हो गए। हमारे राष्ट्रवादी बंधुओं को लंबे समय से इस बात का मलाल रहा कि अदालतें एक आतंकवादी के लिए आधी रात को खुलती हैं, हमारे किसी बंधु बांधव के लिए नहीं खुलती। तो अदालतों ने यह शिकायत दूर करने का फैसला लिया और देर रात कचहरी लगाकर बग्गा की गिरफ्तारी पर रोक लगा दी। दिन के दौरान और भी बहुत कुछ घटा। मसलन इस पक्ष का कहना था,
पूरे लीगल प्रोसेस के अनुसार पंजाब पुलिस ने दिल्ली पुलिस को सूचित किया, लेकिन दिल्ली पुलिस ने क्या किया? दिल्ली पुलिस तो भारतीय जनता पार्टी के अंडर आती है, वही भारतीय जनता पार्टी जो गुंडों को सम्मानित करती है।
और दूसरे पक्ष की तरफ से तमाम नेता और खबरिया चैनल वाले खुद ही मैदान में उतर गए।
ये बताएंगे कि अरविंद केजरीवाल ने कितना गलत किया है। तेजिंदर पाल सिंह बग्गा को जो गिरफ्तार किया गया है बिना किसी वारंट के, बिना किसी नोटिस के, वो काफी गलत है।
तो इस तरह ये मामला एक शून्य से भाजपा के पक्ष में रहा। आदरणीय बग्गा जी सकुशल अपने परिवार के बीच पहुंच गए। इससे मिलता जुलता एक और मैच हुआ। हालांकि इसे पूरी तरह भाजपा बनाम कांग्रेस नहीं कह सकते, क्योंकि जिग्नेश Mewani निर्दलीय विधायक हैं, लेकिन महत्वपूर्ण बात यह है कि वो कांग्रेस के समर्थन से विधायक बने थे और कांग्रेस ने उनके साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की। इस लिहाज से आप इसे कांग्रेस बनाम भाजपा मान सकते हैं।
चुने हुए जनप्रतिनिधि को असम पुलिस, आप इसे भाजपा पुलिस भी कह सकते हैं, ने पाँच हजार किलोमीटर की यात्रा करके गुजरात से उठा लिया। एक बार नहीं, दो दो बार उठा लिया। मामला एकदम Bagga टाइप ही था। Bagga ने दिल्ली के मुख्यमंत्री के बारे में उल्टा सीधा बोला था। Mewani पर प्रधानमंत्री के बारे में उल्टा सीधा बोलने का आरोप है। इस तरह भाजपा Congress के बीच यह मामला भी एक शून्य से भाजपा के पक्ष में रहा। लेकिन इसमें एक बात हुई। असम की बरपेटा अदालत ने असम पुलिस, जिसे आप भाजपा पुलिस भी कह सकते हैं, उसको आईना दिखा दिया। अदालत ने कहा, अगर पुलिस की मनमानी नहीं रोकी गई तो हमारा राज्य पुलिस स्टेट बन जाएगा। और भी बहुत कुछ अदालत ने कहा।
कि फर्जी एफआईआर दर्ज कर कोर्ट और कानून की प्रक्रिया का गलत इस्तेमाल किया जा रहा है। उन्होंने चेतावनी दी कि मेहनत से अर्जित लोकतंत्र को पुलिस तंत्र में बदलने का प्रयास न हो। जिला जज ने आदेश दिया कि उनके आदेश की इस कॉपी को हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार जनरल के पास भेजा जाए ताकि चीफ जस्टिस इसका अवलोकन कर सकें कि इस मामले को जनहित याचिका के रूप में स्वीकार किया जाए।
तीसरे मैच की बात करने से पहले एक जरूरी बात। आप हर दिन देखते हैं कि मीडिया कुछ खबरों को हद से ज्यादा बढ़ा चढ़ा कर दिखा रहा है, बहुत सी जरूरी खबरों को दबा देता है, खबरों को एक विचारधारा के साथ जोड़कर दिखाता है, क्योंकि मीडिया स्वायत्त नहीं है, आजाद नहीं है, क्योंकि यह विज्ञापन से चलता है। newslaundry एक कोशिश है विज्ञापन से मुक्त मीडिया बनाने की। हम न तो सरकारों से विज्ञापन लेते हैं, न ही किसी कॉरपोरेशन से। तो newslaundry को सब्सक्राइब करके आप भी कह सकते हैं, मेरे खर्च पर आजाद हैं खबरें। अब तीसरे मैच की बात। यह मैच भी भाजपा बनाम Congress था। यहां भी मामला एक शून्य से भाजपा के हाथ लगा। हम इस मुद्दे की बात कर रहे हैं।
ये राहत अमन Chopra को जयपुर बेंच से मिली है। अदालत ने सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट के आधार पर गिरफ्तारी पर रोक लगाई है कि एक ही मामले में अलग अलग एफआईआर दर्ज नहीं की जा सकती। बावजूद इसके राजस्थान पुलिस आज अमन Chopra चमन Chopra की हाउसिंग सोसाइटी पहुंची और कई जगह तलाशी ली।
Chaman Chopra.
बताइए, Chopra का अपना ही चैनल उन्हें चमन Chopra कह रहा है। बहरहाल, इस मैच की शुरुआत 22 अप्रैल को अमन Chopra द्वारा दिखाई गई एक फेक न्यूज से हुई। इस खबर के जरिए Chopra ने सांप्रदायिक नफरत फैलाने और लोगों को उकसाने का काम किया।
खंडित किया गया उससे समस्या है, लेकिन दोनों चीजों को लिंक करिए और बहुत ध्यान से सोचिएगा कि धमकी भी दी गई थी कि कुछ होगा। मस्जिद के सामने बुलडोजर और अब मंदिर पर बुलडोजर। जहांगीरपुरी में बुलडोजर के बाद सीधे मंदिरों पर बुलडोजर चला दिए गए। इतना बड़ा कोइंसिडेंस, इतना बड़ा संयोग, क्या कोई मैसेज देने की कोशिश है? क्या ये प्रयोग है? मतलब इतना बड़ा संयोग कैसे हो सकता है?
Chopra ने साफ-साफ झूठ बोलते हुए 17 अप्रैल की घटना को 22 अप्रैल का बताया और इसे बदले की कार्रवाई बताया। इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज हुई। फिर राजस्थान पुलिस, इसे आप Congress पुलिस भी कह सकते हैं, नोटिस थमाने उत्तर प्रदेश के नोएडा दफ्तर गई। Chopra नहीं मिला।
दोबारा से छह दिन बाद राजस्थान पुलिस वारंट लेकर Chopra के घर गई। Chopra फिर नदारद। राजस्थान यानी Congress पुलिस का कहना है कि दोनों मौकों पर उत्तर प्रदेश यानी भाजपा पुलिस ने Chopra को सतर्क कर दिया और वो फरार हो गया। इस बीच फिर से कोर्ट कचहरी हो गई। कोर्ट ने दो हफ्तों के लिए Chopra की गिरफ्तारी पर रोक लगा दिया। फिलहाल यह मैच भी एक शून्य से भाजपा के पक्ष में रहा। लेकिन इस मामले में फरार चल रहे Chopra के खिलाफ तीन एफआईआर दर्ज हुई थी। एक एफआईआर के जरिए पुलिस अभी भी फरार Chopra के ठिकानों पर दबिश दे रही है।
क्योंकि राजस्थान हाईकोर्ट का जो जयपुर है, जयपुर बेंच है, उसका जुडिडिक्शन उसमें जिले बटे हुए हैं। ऐसे में डूंगरपुर जुडिडिक्शन जयपुर कोर्ट में नहीं आता है। अब ये सुनवाई जो डूंगरपुर एफआईआर को लेकर फोर एटी टू लगाई गई है, वो उस पर सुनवाई जोधपुर हाई कोर्ट, कोर्ट करेगा। और अब जब जयपुर हाईकोर्ट से राहत मिल गई है तो ये मान के चला जा रहा है कि इसी जजमेंट के सहारे जोधपुर हाईकोर्ट में भी गिरफ्तारी पर आसानी से रोक लग जाएगी।
इस बीच एक काम और हुआ। भाजपा संघ के तमाम वीरों ने मीडिया के अलग-अलग मंचों से अभिव्यक्ति की आज़ादी, लोकतंत्र की हत्या टाइप भारी भरकम पथराव किया। और तो और मीडिया के तमाम खलिहरों ने भी इसी तरह की गोलाबारी की। फरार aman chopra का मामला अभिव्यक्ति या लोकतंत्र का नहीं, बल्कि हेट स्पीच का है, फेक न्यूज फैलाने का है। इसने एक नहीं अनगिनत शो नफरत फैलाने के लिए किया है। अब हम आते हैं पुलिस के ऊपर। शुरुआत में मैंने कहा था कि पुलिस की इस दुर्दशा पर हमको और आपको ज्यादा परेशान नहीं होना है। पुलिस की मिट्टी में मिल चुकी साख को सुधारने के लिए जिनको कुछ करना है या जो लोग कुछ कर सकते हैं, वो कतई नहीं चाहते कि इसकी साख सुधरे। अलग-अलग दलों की सरकारें बदलती रहती हैं, पुलिस जस की तस बनी रहती है। इस पुलिस को जस का तस बनाए रखने में सभी राजनीतिक दलों के बीच मूक सहमति है। आम आदमी को धमका कर रखने के लिए सियासी दल पुलिस को बतौर मिलीशिया इस्तेमाल करते हैं। हमारी व्यवस्था में पुलिस की भूमिका कुछ इस तरह से तय कर दी गई है जो अपने स्वामी के इशारे पर विरोधियों के ऊपर डंडा फटकारेगी। लिहाजा किसी अन्य स्वाभिमानी स्वायत्त संस्थान की तरह पुलिस की संस्था की कल्पना इस देश में बेमानी है। इसका एक पहलू यह भी है कि खुद पुलिस के अंदर अपनी उस तार-तार हो चुकी साख को बचाने की कोई इच्छा या स्वाभिमान नहीं बचा है। सारा स्वाभिमान सिंघम, सूर्यवंशी और दबंग टाइप फिल्मी पुलिस वालों को आउटसोर्स कर दिया गया है। विपक्ष में रहते हुए जो दल इस पुलिस के शिकार होते हैं, सत्ता में आने के बाद वो इसी पुलिस का इस्तेमाल अपने विरोधियों को दबाने के लिए करते हैं। इस तरह से एक जहरीला चक्र लगातार चलता रहता है, बस शिकार बदल जाते हैं। इसीलिए मैंने कहा, हमको और आपको इस जर्जर पुलिस व्यवस्था से परेशान होने की जरूरत नहीं है।
जिस दिन वो चाहेगी हमको और आपको उठा लेगी। अब वक्त है इस हफ्ते की रिपोर्ट का।
लेकिन जो कही जा रही थी बातें कि अंदर में भी सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल रखा जाएगा, वो मुमकिन हो Perhaps thousands of the migrants workers in different groups walking.
सरकार ने ट्रेनें तो खोल दी हैं, लेकिन कैसे स्टेशन तक जाएं? आधार पर यह बदलाव जो है।
यह रिपोर्ट न्यूज़ 24 चैनल से है। यह कहानी इस भीषण गर्मी में बूंद बूंद पानी के लिए तरस रहे महाराष्ट्र के औरंगाबाद जिले से है। यहाँ के कई गांवों में लोगों को पीने के पानी के लिए हर रोज जद्दोजहद करनी पड़ती है। ये सारी खबरें धीरे-धीरे मीडिया की नज़रों से दूर हो रही हैं, सरकारों के बचाव की ज़मीन तैयार कर रही हैं और आपको लाउडस्पीकर की तेज आवाज़ में व्यस्त रखती हैं।
सर इधर नदी है एक छोटा मतलब वाघुर नदी है और जो लेने के ऊपर है अजंता के उसके, तो हमारा बहुत दिक्कत होती है पानी के वास्ते। हम बहुत अ, दिन रात मरमर करते हैं पानी के लिए। ये दो तीन महीने मतलब ऐसा अ, गंदा पानी पीना पड़ता है हमको और वहाँ पे ऐसे झिरे करके हम पानी निकालते हैं और बहुत गंदगी का बहुत खतरनाक गंदगी है उसमें, तो वो पानी पीना पड़ता है हमको।
मतलब
घर का हर सदस्य इसी गंदे पानी के पास गड्ढा खोदकर दिन भर पानी निकालते हैं, तब जाकर एक दिन के लिए पीने का पानी मिल पाता है। दूसरे दिन फिर सुबह से वही जद्दोजहद शुरू हो जाती है।
अगले हफ्ते होगी एक और टिप्पणी। नमस्कार।